Market Wizards, सेक्शन 30, Larry Hite, risk का सम्मान करना। Larry Hite की फाइनेंशियल मार्केट में रुचि एक कॉलेज कोर्स से जगी थी, लेकिन वॉल स्ट्रीट तक उनका रास्ता उतना ही घुमावदार था जितना मूसा के लिए इजराइल की भूमि तक। उनके शुरुआती एडल्ट वर्षों में कोई सुराग नहीं मिलता कि यह एक युवा व्यक्ति था जो अंततः बड़ी सक्सेस की ओर बढ़ रहा था। सबसे पहले उनका एकेडमिक परफॉर्मेंस खराब था, फिर वे कई अजीब जॉब से गुजरे, लेकिन बहुत लॉन्ग टाइम तक किसी भी नौकरी पर रहने का प्रबंध नहीं कर सके। आखिरकार वे एक्टर और स्क्रीन राइटर के ड्यूअल कैरियर में चले गए। कोई बड़ी सक्सेस न रिकॉर्ड करते हुए वे खुद को सहारा देने में कामयाब रहे और अपने काम का आनंद लिया। उनकी एक फिल्म स्क्रिप्ट जो कभी भी प्रोडक्शन में नहीं आई, इतनी बार चुनी गई कि उन्होंने इसे स्टेबल अर्निंग के सोर्स के रूप में देखना शुरू कर दिया। एक दिन हाइट ने रेडियो पर एच एल हेंट को यह कहते हुए सुना कि कैसे उन्होंने बहुत सारे सस्ते तेल के सही ऑप्शन खरीदकर अपना भाग्य बनाया, जिससे उन्हें मिनिमम रिस्क के साथ कभी-कभार अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट की अपॉर्चुनिटी भी मिली। उसी रात हाइट की एक पार्टी में बीटल्स के मैनेजर ब्रायन एप्स्टीन से संक्षिप्त मुलाकात हुई। उनके आइडिया मिल गए, जिससे करियर में एक और बदलाव आया। उन्होंने मन में सोचा, यहाँ कुछ ऐसा है जिसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट के साथ बहुत सारा पैसा कमाने की क्षमता है। हालांकि उन्हें अपने कुछ ग्रुप्स के लिए कुछ रिकॉर्ड कॉन्ट्रैक्ट मिले, लेकिन कोई भी कभी भी सच्चे स्टारडम तक नहीं पहुंच पाया। एक बार फिर, हालांकि उनकी सक्सेस लिमिटेड थी, फिर भी वे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की पोजीशन में संतोषजनक जीवन जीने में सक्सेस रहे। इसी बीच हाइट की रियल रुचि फाइनेंशियल मार्केट में बनी रही। आप अक्सर वॉल स्ट्रीट पर स्क्रीन राइटर बनने के लिए काम करने वाले लोगों के बारे में सुनते हैं। वे मजाक में कहते हैं, मैं शायद एकमात्र कंसर्न हूं जिसने अपने वॉल स्ट्रीट करियर के लिए भुगतान करने के लिए एक एक्टर और स्क्रीन राइटर के रूप में काम किया है। साल 1968 में हाइट ने अंततः अपने प्राइमरी रुचि को आगे बढ़ाने का डिसीजन लिया। फ्यूचर्स मार्केट से अट्रैक्ट होने के बावजूद उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं था कि उस क्षेत्र में कैसे एंटर किया जाए, इसलिए उन्होंने एक स्टॉक ब्रोकर के रूप में शुरुआत की। कई साल बाद वे फुल टाइम कमोडिटी ब्रोकर बन गए। हाइट को एक डेकेड से अधिक टाइम बीत गया। उन्हें विश्वास हो गया कि उन्होंने successful long term trading performance के लिए आवश्यक स्किल्स सीख ली है। उन्होंने शुरुआती कदम उठाए, जिससे अंततः मिंट इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट कंपनी का गठन हुआ।
उन्होंने महसूस किया कि उनके trading विचारों को कठोर वैज्ञानिक टेस्ट के अधीन करने की आवश्यकता है। साझेदारी की ऑफ़र के साथ, लेकिन कोई तत्काल भुगतान नहीं होने पर उन्होंने पीटर मैथ्यूज को शामिल किया, जिनके पास स्टैटिस्टिक में पीएचडी की डिग्री थी। एक साल बाद उन्होंने एक डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक कंपनी के लिए कंप्यूटर सिस्टम के डिज़ाइनर माइकल डेलमैन को काम पर रखा। मैथ्यूज और डेलमैन ने अपने अपने आइडिया सामने रखे, लेकिन शायद इससे भी अधिक इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनके काम ने मैथमेटिकल प्रूफ प्रदान किया कि हाइट की trading कंसेप्ट्स वास्तव में स्टैटिस्टिकल रूप से सही थी। हाइट का मानना है कि मिंट की सक्सेस मैथ्यूज और डेलमैन के बिना संभव नहीं होती। मिंट का उद्देश्य कभी भी सबसे बड़ा परसेंट रिटर्न हासिल करना नहीं था, बल्कि हाइट की फिलोसफी अत्यंत कठोर रिस्क कंट्रोल के अनुरूप सर्वोत्तम डेवलपमेंट रेट का लक्ष्य रखता था। यह इस पर्सपेक्टिव में है कि मिंट वास्तव में शाइनिंग स्टार है। अप्रैल 1981 में trading की शुरुआत से 1988 के मध्य तक मिंट ने 30 परसेंट से अधिक का average annual compounding return record किया, लेकिन यह उनकी कंसिस्टेंसी है जो सबसे प्रभावशाली है। उनका एनुअल रिटर्न सबसे खराब प्लस तेरह परसेंट से लेकर सर्वोत्तम प्लस साठ परसेंट तक है। किसी भी छह महीने के पीरियड में उनका सबसे बड़ा लॉस केवल पंद्रह परसेंट था और किसी भी महीने के पीरियड में एक परसेंट से कम था। आश्चर्य की बात नहीं है कि मिंट के शानदार परफॉर्मेंस के परिणाम स्वरूप मैनेजमेंट के तहत इक्विटी में स्पेक्टिकुलर ग्रोथ हुई है। अप्रैल 1981 में उन्होंने दो मिलियन डॉलर के साथ trading शुरू किया। आज वे 800 मिलियन डॉलर से अधिक का मैनेजमेंट करते हैं। गौरतलब है कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि मैनेजमेंट के तहत मनी की बढ़ोतरी का परफॉर्मेंस पर कोई डेलिटीरियस प्रभाव पड़ा है। हाइट का मानना है कि मिंट अंततः दो बिलियन का मैनेजमेंट कर सकता है, जो कि फ्यूचर्स फंड के लिए एक अभूतपूर्व बड़ी अमाउंट है। जैक और हाइट का इंटरव्यू लंच के टाइम न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर विंडोज ऑफ़ द वर्ल्ड में कंडक्ट किया गया था, जिस दिन यह बादलों से ढका हुआ था। जब वे रेस्टोरेंट में बचे आखिरी लोगों में से थे, तभी उसके तभी उसके थोड़ी देर बाद हाइट से इंटरव्यू शुरू किया गया। आपको मार्केट में पहली बार रुचि कैसे हुई? जब मैं कॉलेज में था तो मैंने एक ऐसे प्रोफेसर के साथ बिज़नेस कोर्स किया, जिसमें हास्य की तीव्र इमोशन थी। एग्ज़ाम्पल के तौर पर उन्होंने एक बैंक एग्जामिनर के रूप में भी काम किया।
एक दिन ऑडिट के बाद बैंक छोड़ने से पहले वह बैंक प्रेसिडेंट के पास गया और मजाक में कहा, अब तो आप समझ ही गए होंगे। शख्स को मौके पर ही दिल का दौरा पड़ा। उसके बाद उन्होंने एक और ऑडिट किया और पाया कि बैंक प्रेसिडेंट ने पिछहत्तर हजार डॉलर का गबन किया है। वैसे भी एक दिन क्लास में यह प्रोफेसर सभी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की समीक्षा कर रहा था, स्टॉक और बॉन्ड इत्यादि। फिर वे कहते हैं, अब हम सभी कमोडिटीज के सबसे विचित्र मार्केट में आते हैं। ये लोग केवल पाँच परसेंट मार्जिन पर trading करते हैं और उनमें से वह भी अधिकांश उधार लेते हैं। मेरे अलावा पूरी कक्षा हंस पड़ी। किसी कारण से पाँच परसेंट मार्जिन पर trading करने का आइडिया मेरे लिए बिल्कुल सही था। आप पहली बार फाइनेंशियल मार्केट में कब शामिल हुए? कई वर्षों बाद तक नहीं। मैं उस टाइम एक रॉक प्रमोटर था और एक वीकेंड में क्लबों में तीन अलग अलग शूटिंग हुई जिनमें मेरे द्वारा मैनेज ग्रुप्स काम कर रहे थे। मैंने डिसीजन लिया कि यह करियर बदलने और अपने सच्चे हित फाइनेंशियल मार्केट को आगे बढ़ाने का एक उपयुक्त टाइम है। हालांकि मुझे वास्तव में फ्यूचर में दिलचस्पी थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि उस सेक्टर में नौकरी कैसे ढूंढूं। इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं स्टॉक ब्रोकर के रूप में शुरुआत करूंगा। मेरा पहला इंटरव्यू एक बहुत पुरानी स्टाइल वाली वॉल स्ट्रीट फर्म के साथ था, जिसके ऑफिस आपको ऐसा महसूस कराते थे कि उनको शांत स्वर में बात करनी चाहिए। जिस कंसर्न ने मेरा इंटरव्यू लिया वह उस प्रकार का कंसर्न था जो अपने दांतों को एक साथ मिलाकर बात करता है और कनेक्टिकट में रहता है। वह मुझसे कहते हैं, हम केवल अपने ग्राहकों के लिए ब्लू चिप्स खरीदते हैं। फाइनेंशियल बैकग्राउंड न होने के कारण मैं ब्लू चिप शब्द से अपरिचित था, लेकिन एक स्टेबल इन्वेस्ट फर्म के रेफरेंस में यह बहुत अजीब लगा। इसलिए इंटरव्यू के बाद मैंने इसकी डेरिवेशन देखी। मैंने पाया कि इस शब्द की ओरिजिन का पता मोंटे कार्लो की सबसे महंगी चिप के रंग से लगाया जा सकता है। मैंने खुद से कहा, आह, अब मुझे पता चला कि यह खेल क्या है, गैम्बलिंग। मैंने ग्राहम और डोड की अपनी कॉपी फेंक दी और बीट द डीलर नामक बुक खरीदी। मैं इस आइडिया के साथ आया था कि सक्सेसफुल इन्वेस्ट वास्तव में ओड्स का मामला है और यदि आप ओड्स की गणना कर सकते हैं तो आप उन तरीकों को ढूंढ और टेस्ट कर सकते हैं जो मार्केट को मात दे सकते हैं। किस बात ने आपको विश्वास दिलाया कि आप परिस्थितियों को अपने पक्ष में करने के तरीके डेवलप कर सकते हैं?
मुझे नहीं पता कि मैं तब यह सब समझ पाया था, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में मुझे एहसास हुआ कि मार्केट इनएफिशिएंट है। मेरा एक फ्रेंड है जो इकोनॉमिस्ट है, वह मुझे समझाने की कोशिश करेगा, जैसे कि किसी बच्चे से बात कर रहा हो कि मैं जो करने की कोशिश कर रहा था वह व्यर्थ क्यों था, क्योंकि मार्केट एफिशिएंट है। मैंने देखा है कि जिसने भी मुझसे कहा है कि मार्केट एफिशिएंट है, वह पुअर है। उन्होंने आर्ग्यू दिया कि यदि मैं कंप्यूटर पर एक विनिंग सिस्टम डेवलप कर सकता हूं तो दूसरे भी कर सकते हैं और हम सभी एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। उस आर्ग्यू में गलत क्या है? क्योंकि लोग सिस्टम डेवलप करते हैं और लोग मिस्टेक्स करेंगे। कुछ लोग अपने सिस्टम को बदल देंगे या एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में चले जाएंगे, क्योंकि हर एक के पास खोने के पीरियड्स होते हैं। दूसरे लोग trading सिग्नल्स का दोबारा अनुमान लगाने से खुद को रोक नहीं पाएंगे। जब भी मैं किसी मनी मैनेजमेंट कॉन्फ्रेंस में जाता हूं और रात में कुछ पेय पीने के लिए एक ग्रुप के साथ बैठता हूं, तो मैं हमेशा एक ही स्टोरी सुनता हूं। मेरे सिस्टम ने बढ़िया काम किया, लेकिन मैंने गोल्ड का trading नहीं किया और वह मेरा सबसे बड़ा विनर होता। यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है, लोग नहीं बदलेंगे, इसलिए ये पूरा खेल चलता है। सोलह में हॉलैंड में ट्यूलिप का ट्रेड 5500 फूलों के लिए हुआ और फिर गिरकर 50 पर आ गया, जो 99 परसेंट का लॉस था। ठीक है, आप कह सकते हैं तब trading अपेक्षाकृत नया था, ये लोग आदिम थे, कैपिटलवाद अभी भी अपनी प्रारंभिक अवस्था में था। आज हम कहीं अधिक सोफिस्टिकेटेड हैं। तो आप उन्नीस सौ उनतीस में जाएं और एयर रिडक्शन जैसा स्टॉक खोजें जो 233 डॉलर के हाई लेवल पर ट्रेड करता था और क्रैश के बाद गिरकर 31 डॉलर पर आ गया, जो सतासी परसेंट की डिक्लाइन थी। ठीक है, आप कह सकते हैं रोरिंग ट्वेंटी का डेकेड पागलपन का टाइम था, लेकिन अब चीजें निश्चित रूप से अलग हैं। 1961 की ओर आगे बढ़ें और आपको टेक्सास इंस्ट्रूमेंट नामक स्टॉक 260 डॉलर पर ट्रेड करता हुआ मिलेगा। अंततः यह 77 परसेंट की डिक्लाइन के साथ उनचास डॉलर पर आ गया। यदि आपको लगता है कि 1980 के डेकेड में हम अधिक सोफिस्टिकेटेड हो गए हैं, तो आपको बस सिल्वर की प्राइसेस को देखना होगा, जो 1980 में 50 डॉलर के शिखर पर पहुंच गई और बाद में 90 परसेंट की डिक्लाइन के साथ गिरकर 5 डॉलर पर आ गई। मुद्दा यह है कि क्योंकि लोग एक जैसे ही होते हैं, यदि आप रिग्रेस से बचने के लिए सफिशिएंट कठोर तरीकों का उपयोग करते हैं तो आप एक सिस्टम का टेस्ट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि उसने पास्ट में कैसा परफॉर्म किया होगा और एक अच्छा आइडिया प्राप्त कर सकते हैं कि वह सिस्टम फ्यूचर में कैसा परफॉर्म करेगा। यही हमारा एज है।
तो अभी आपने इस बुक के सेक्शन को सुना। अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।